धरने पर बैठे खिलाडियों की मांग पर खेल मंत्राले ने ब्रजबूशन शरण सिंग समेट WFI के सदस्यों से जवाब मांगा है खेल मंत्राले ने भारतिये कुष्टी संग के अध्यक्ष सचेव विनो तोमर को भी सस्पेंड कर दिये इसके साथ ही खेल मंत्राले ने WFI पर तमाम प्रतिबंद भी लगाएं खेल मंत्राले ने WFI के अध्यक्ष ब्रजबूशन शरण सिंग को जांच पूरी होने तक फेडरेशन से अलग कर दिया है अध्यक्ष ब्रजबूशन शरण सिंग के बीच चल रहे विवाद में अब युगा पहलवानों का भविश्ट भी फस गया विवाद के चलते गोंडा में चल रहे ओपन रेस्लिंग नैशनल टॉर्नमेंट को रद्ध कर दिया गया जिसके बाद देश के कई राजियों से टॉर्नमेंट में हिस्सा लेने गोंडा पहुंचे युवा खिलाडियों के चेहरों पर मायूसी लिखी जिन खिलाडियों के मैच होने वाले थे वो कड़कडाती थंड में दूर दरास से गोंडा पहुंचे थे लेकिन टॉर्नमेंट रद्ध होने की वज़े से उन्हें वापस लोटना पड़ा खिलाडी अकाडे में बिना दमखम दिखाए ही वापस लोट गए लेकिन इस दौरान यहां एक हैरान कर देने वाली तस्वीर भी दिखी गोंडा में हरियाना से कुछ रैसलर ऐसे भी आये थे जो यहां हो रहे नैशनल रैसलिंग टॉर्नमेंट को बंद कराना चाहते थे इन लोगों की मंच्रा मैदान के बाहर धरना देने की थी उतरी कश्मीर के बांदीपोरा जिले के हुसंगम गाउं में एवलांच आने से हड़कम मच गया एवलांच का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें उचे पहार से आया एक बरफीला तूफान घरों से टकराता दिखा अरा के जानमाल के नुकसान की सूचना नहीं है बांदीपोरा समेट जमू कश्मीर के बारा जिलों में हिम्स्कलन की चेतावनी जारी कर दिए मौसम में थोड़ा सुधार आने के बाद उतराखन के जोशी मट में असुरक्षित इमारतों को गिराने का काम एक बार फिर से शुरू कर दिया गया है वहीं जमीन धसने से घरों में आई दराने बरफबारी की वज़े से और चौड़ी हो गई है लहाजा बढ़ते खतरे को देखते हुए असुरक्षित इमारतों को गिराने का काम फिर से शुरू कर दिया गया बारिश और बरबारी की बाद मलारी इन और माउन्ट विउ होटेल को तोड़ने का काम बंद कर दिया गया था एक बार फिर मजदूर इन असुरक्षत भवनों पर कठर चलाते दिखे मलारी इन और माउंट व्यू को द्भस्त करने में ड्रिलिंग मशीन और बुल्डोजर लगा दिये गए मौसम की मार के बीच जोशी मट में दरार वाले भवनों की संख्या लगातार बढ़ रही है दरार वाली इमारतों की संख्या बढ़कर 849 हो गई है जब कि अब तक 279 परिवारों को अस्थाई राहत किंद्रों में पहुचाया जा चुका है आपदा प्रभावित लोगों के विस्थापन के लिए ढाका गाउं में भूमी चिनहित की गई है इस बीच बर्फबारी से इमारतों और दरारों में पानी रिसने से जमीन धसने की आशंका और गेहराने लगी है बीते कुछ दिनों से जारी बर्फबारी ने उत्तराखन के लोगों की मुसीवत बढ़ा दी है सरदियों में जम चुके पहाडी इलाके से जन जीवन अस्तव्यस्त हो गया है और उत्तरकाशी, चमोली, पिथोरागर, रुद्र प्रयाक, सहित धाई हजार मीटर से ज्यादा उचाई वाले शेत्रों में भारी बर्फबारी हुई है जिसकी वज़े से करीब सौ गाउं का संपर्क बाकी राज्यसे कट गया है दो दिनों से जारी भारी बर्फबारी की वज़े से उत्तरकाशी के ही 25 गाउं अलग खलग पड़ गए है प्रभावित गाउं में बिजली और पानी की सप्लाई ठप पड़ गई चमोली जिले के 47 गाउं में मौसम की पहली बर्फबारी हुई है बर्फबारी का असर मवेश्यों की देखभाल पर भी पड़ा है जमु कश्मीर के गुलमर्ग की बर्फीली ढलानों पर बड़ी तादात में चात्र स्कींग करते हुए दिखाई दिये बताया गया कि यहाँ पर स्कींग सिखाने के लिए स्पेशल ट्रेनिंग कैम्प लगाया गया जिसमें चात्राओं के लिए विशेश रूप से स्कींग की ट्रेनिंग दी जा रही है कश्मीर के उपरी इलापों में लगतार बर्बारी से वहां के मैदान सफेद हो चुके हैं और बर्ब की मोटी परत बिचने के बाद ये बादियां विंटर स्कोर्स के लिए तयार हो गई है ऐसे में जमु कश्मीर के यूद सर्विस और स्कोर्स विभाग ने श्रीनगर की स्कूली चात्राओं के लिए स्कींग की ट्रेनिंग शुरू की है श्रीनगर के अलग-अलग सरकारी स्कूलों की करीब 45-45 यहां पहुंची हैं जो बेजिक से लेकर स्कींग के एडवांस कोर्स में हिस्सा ले रही गुलमर्ग दुनिया में स्कींग के लिए मशूर जगहों में से एक है जहां बड़ी संख्या में लोग स्कींग करने पहुंचते हैं और इसलिए घाटी में टूरिजम और विंटर स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए इस तरहा के प्रोग्राम शुरू किये गए हैं जमु कश्मीर के गुलमर्ग में हर साल ऐसी ट्रेनिंग का आयोजन होता है ताकि घाटी के युवा विंटर स्पोर्ट्स में वैश्ट्विक स्थार पर अपनी पहचान बना सकें पंजाब के मुख्यबंत्री भगवंत मान दो दिन के मुंबाई दौरे पर मुंबाई दोरे पर गए सीम भगवंत मान ने बताया कि पंजाब में फिल्म सिटी स्थापित करने की योजना बनाई जा रही है सीम मान ने मुंबाई के फिल्म स्टूडियो से अपील की कि वो पंजाब में भी अपने स्टूडियो बनाए त्रिपुरा में विदान सभा चुनाव के लिए प्रचार जोरों पर है इस बीच राज्ये के मुक्यमंत्री मानिक साहा ने घरघर जाकर चुनाव प्रचार किया और लोगों से बीजेपी को समर्थन देने की अपील की त्रिपुरा में 16 फरवरी को मद्दान होगा महराश्र के पुणे में सकल हिंदू समाज ने हिंदू जन आक्रोश रैली निकाली इस दोरान उन्होंने गौहत्या लब जिहाद और धर्मांतरन के खिलाव कानूं की बांग की राजस्तान के भरतपूर में टोल ना देने पर हुए विवाद के बाद दबंगों ने टोल बूत पर फाइरिंग कर दी बदमाशू ने तोड़ फोड करते हुए टोल कर्मियों की जमकर पिटाई की इसमें तीन लोग घायल हो गए जिसमें से एक किहारत गंभीर बनी हुई है और दिन भर चली बैठक में कमजोर बूत को मजबूत करने पर चर्चा हुई पिशली बार यूपी में जो लोगसभा सीटे बीजेपी हारी थी उन्हें कैसे मजबूत किया जाए इसके लिए बैठक में प्लैनिंग हुई बैठक में निगाय चुनाव से लेकर लोगसभा चुनाव के तयारियों का ब्लूप्रिंट भी तयार किया गया प्रदेश कारे समिती की बैठक से सीम योगी ने 2024 में बीजेपी की जीत का श्रंखनात किया इस दौरान सीम योगी पूरे उत्साह में दिखे सीम योगी ने दावा किया कि यूपी में दोबारा बीजेपी की सरकार बनेगी उप चुनाव भी जीते और अब लोगसभा चुनाव में भी बीजेपी भारी बहुमत से जीतेगी